हेलो गाइस, मैं हूं हर्ष और आ गया हूं एक और नए वीडियो के साथ। और गाइस आज हमारे पास है रेनो की kiger. ये एक four star rated sub compact SUV और गाड़ी जो है देखने में काफ़ी ज़्यादा सही है, चाहे फ्रंट से हो चाहे वो रियर से हो। बाकी गाड़ी में आपको हज़ार सीसी का इंजन मिल जाता है, इसमें आपको टर्बो नॉन टर्बो दोनों ही मिल जाती हैं। और ऊपर से जो है ना इसमें केवल आपको पेट्रोल का ऑप्शन आता है और मैनुअल ट्रांसमिशन ऑटोमेटिक दोनों के साथ ही गाड़ी आ जाती है। इसमें आपको जो है गाड़ी 98.63 bhp की पावर निकाल के देती है और 152 न्यूटन मीटर का टॉर्क निकाल करके दे देती है। अपन कर लेते हैं गाड़ी की बात तो अपना विंडशील्ड एरिया कुछ ऐसा देखने को मिल जाता है। रूफ रेल्स हो गई, इसका जो रूफ है वो काफ़ी अच्छे डिज़ाइंड। और इसमें आपको दिखाता हूँ जो बोनट है ना, इसमें जो शेड्स वगैरह करे गए हैं आपको दिखा देता हूँ। इसमें जो है ना डिज़ाइनिंग हो गई, शेड्स हो गए, ये बहुत ज़्यादा बेटर करा है रेनो ने। रेनो ने काफ़ी अच्छी गाड़ी डिज़ाइन करी है, नो डाउट बहुत ज़्यादा सही गाड़ी है। इसमें जो है डीआरएल वगैरह कुछ आपको ऐसे देखने को मिल जाते हैं। इसमें जो है टर्न इंडिकेटर वगैरह इसी के जस्ट नीचे ही लगे हुए हैं, जो कि अलग से दिखते नहीं है, जो कि मेरे को बड़े सही लगते हैं। यहाँ पे सेंटर में आपको कुछ ऐसी ग्रिल देखने को मिल जाती है जो कि क्रोम फिनिश के साथ में जाती है। और इसमें बीच में आपको यहाँ पे रेनो का लोगो मिल जाता है जो कि काफ़ी बड़े साइज का लगा हुआ है। पूरा इसमें आपको एलईडी हेडलाइट सेटअप मिल जाता है। और जैसे पहले गाड़ियाँ आती थी जहाँ पे फॉग लाइट रहती थी, आजकल सभी गाड़ियों में वहाँ पे जो है पूरी आपको हेडलाइट देखने को मिल जाती है। और जो ऊपर रहता है वहाँ पे डीआरएल देखने को मिल जाती है। कलर इस गाड़ी का कैसा लग रहा है आप ज़रूर से बताना। बाकी जो है मेरे को तो काफ़ी ज़्यादा सही लगता है। और जो है यहाँ पे कुछ ऐसा kiger लगा हुआ है, अपना बम्पर वगैरह कुछ आपको ऐसा देखने को मिल जाता है। जो स्किड प्लेट है वो कुछ ऐसी देखने को मिल जाती है। इसमें आपको 205 mm की ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है, जो कि भाई मोर देन सफिशियंट है। साइड में पूरा आपको क्लैडिंग वगैरह देखने को मिल जाती है। आजकल जो है ना हर गाड़ी में ऑलमोस्ट आपको क्लैडिंग वगैरह देखने को मिल जाती है, जिसकी वजह से गाड़ी की जो लुक है वो बहुत ज़्यादा इनहेंस हो जाती है। अब इसमें जो आपको पियानो ब्लैक कलर के इसमें डोर हैंडल बार देखने को मिल जाते हैं। और जो है यहाँ पे आपको कुछ ऐसा फेड रेड में आपको कुछ यहाँ पे ये सब चीज़ें देखने को मिल जाती है, जो एसी वेंट वगैरह है। और इसमें आपको रेड स्टिचेस वगैरह देखने को मिल जाती है सीट में। और इसमें एक चीज़ और एड ऑन कर दी गई जो कि है अपना वायरलेस वाला चार्जिंग पोर्ट, वो जो चीज़ है वो कुछ ऐसी ऐड कर दी गई। और इसकी जो ये रिमोट की है ना, ये देखो कितनी ज़्यादा कॉम्पैक्ट है ये, बहुत अच्छी रिमोट की। अभी तक मैंने इतनी सारी गाड़ियाँ देखी ना, लेकिन इसकी जो है प्रॉपर बोलो तो वायरलेस वाली रिमोट की है। जैसे आप पास में जाते हो अपने आप अनलॉक हो जाती गाड़ी, जैसे दूर जाते हो अपने आप लॉक हो जाती है, जो कि काफ़ी सही है। टायर की जो प्रोफाइल है इसमें आपको 16 इंच के एलॉय व्हील देखने को मिल जाते हैं, डायमंड कट वाले 195 बाय 60 बाय are sixteen के टायर देखने को मिल जाते हैं, जो कि मोर देन सफिशिएंट है। ग्राउंड क्लियरेंस का काफ़ी ज़्यादा सही है। तो अगर आप ऑन रोड चलाओ ऑफ रोड चलाओ कोई इशू नहीं होता गाड़ी में। भाई गाड़ी देखो आप साइड से देख लो चाहे फ्रंट से देख लो, काफ़ी अच्छी है। इसमें ब्लैक आउट आपको पियानो ब्लैक फिनिश में ओआरवीएम देखने को मिल जाते हैं, जो कि पूरे अपने इलेक्ट्रॉनिकली एडजस्टेबल है, अंदर से आप बैठ करके एडजस्ट कर सकते हो। अभी जो है गाड़ी मैं आपको दिखा देता हूँ, इसमें जो शेड्स हैं या फिर जो भी चीज़ें बोलो ना, ये काफ़ी अच्छे डिज़ाइन करी गई है। थोड़ा से बाहर की तरफ से गोल गोल सी लगती है, जिसकी वजह से गाड़ी जो है ना काफ़ी ऐसे बड़ी बड़ी सी आपको देखने में मिलेगी। पीछे से मैं आपको एक बार गाड़ी चेक करवा देता हूँ, तो पीछे से जो है ना इसका स्पॉइलर देखो, रूफ रेल्स देखो, ये बहुत ज़्यादा सही आपको देखने में लगती है। और जो इसका रियर टेल लाइट है, सबसे ज़्यादा इसका इंटरेस्टिंग पार्ट यहीं पे है। अभी तक किसी भी गाड़ी में ऐसा टेल लाइट नहीं बना है और ये देखने में ना बहुत ज़्यादा ऐसे फ्यूचरिस्टिक और अच्छा भी लगता है और थोड़ा सा ऐसे स्मोक्ड ब्लैक टाइप का आपको देखने मिल जाता है। यहाँ पे आपको रेनो लिखा हुआ मिल जाता है और जो है टेल लाइट वगैरह कुछ ऐसी देखने को मिल जाती है जो कि पूरी एलईडी सेटअप के साथ में जाती है। यहाँ पे कुछ ऐसे रिफ्लेक्टर्स वगैरह लगे हुए मिल जाते हैं और यहाँ पे kiger लिखा हुआ है, उसके बीच में एक छोटा सा रेनो के बीच में ना एक कैमरा प्लेस कर दिया गया है। रियर आपको डिफॉगर मिल जाते हैं, अपना वाइपर मिल जाता है और जो स्पॉइलर है आप इसका डिज़ाइन देखो, ये देखो यार कितना मतलब अलग से, चाहे ऊपर से गाड़ी आप देखो, चाहे छत से देख लो, चाहे आप यहाँ से देख लो, ये काफ़ी सही है। और इसमें हाई माउंटेड स्टॉप लैम्प वगैरह लगा दिए गए हैं, शार्क फिन एंटीना अलग से हाईलाइट करने के लिए पियानो ब्लैक फिनिश में भी लगा दिया गया है। और जो है इसमें डिज़ाइन वगैरह आप देख लो, रूफ की देख लो, चाहे वो स्पॉइलर की देख लो, ये बहुत ज़्यादा सही है। बाकी गाड़ी फोर स्टार रेटेड है तो सेफ्टी वाइज कोई इशू नहीं है गाड़ी में। स्किड प्लेट वगैरह आपको कुछ ऐसी देखने में मिलती है और गाड़ी जो है ना काफ़ी ऐसे उठी उठी सी लगती है क्योंकि इसमें 205 mm की ग्राउंड क्लियरेंस आपको देखने को मिल जाती है। पेट्रोल फिलिंग अपनी यहीं से हो जाती है, साइड डोर्स वगैरह आप देख सकते हो। पहले अपन गाड़ी के अंदर चलते हैं, फिर और भी चीज़ों की बात कर लेते हैं। डोर अपना है काफ़ी ऐसे वाइड ओपन हो जाता है, कोई इशू नहीं होता चढ़ने उतरने में, काफ़ी ज़्यादा आपको स्पेस मिल जाता है। और जो है डोर अपना कुछ ऐसा देखने को मिल जाता है। इसमें जो अंदर कुछ भी क्रोम नहीं लगाया गया है, वहीं पे जो है पियानो ब्लैक का यूज़ किया गया, चाहे वो डोर हैंड बार हो, चाहे वो अलग से हाईलाइट करने के लिए चीज़ें हो, ये मेरे को काफ़ी ज़्यादा सही लगता है। बाकी जो है यहाँ पे अपना पावर विंडो कंट्रोल हो गया, ओ में कंट्रोल आपको देखने को मिल जाते हैं। और जो डोर में है आपको हार्ड प्लास्टिक देखने को मिल जाता है, थोड़ी सी जो है सॉफ्ट टच वाली चीज़ें भी लगाई गई है, जो कि काफ़ी अच्छा लगता है, मतलब टेक्सचर्ड वाला है। यहाँ पे जो है डोर पॉकेट आपको डिसेंट साइज़ का देखने को मिल जाता है, इसमें आप बॉटल रख सकते हो, न्यूज़पेपर रख सकते हो। और इस गाड़ी में आपको दो दो ट्विटर हो गए, चार स्पीकर देखने को मिल जाते हैं चारों डोर्स पे। और बाहर से एक बार मैं आपको गाड़ी दिखा रहे थे तो जो इंटीरियर है ना ऑलमोस्ट इसका पूरा ब्लैकड आउट इंटीरियर है। केवल जो इसकी अपना जो छत रहती है उसको आप रूफ बोल दो, वो केवल वाइट कलर में, जो कि आपको दिखा देता हूँ। बाकी जो है ऑलमोस्ट गाड़ी पूरी ब्लैक कलर की देखने को मिलती है, उसमें पियानो ब्लैक से अलग से हाईलाइट वगैरह बना दी गई है, जो कि काफ़ी ज़्यादा सही है। इसमें सात इंच का आपको स्क्रीन मिल जाता है, मीटर कंसोल मिल जाता है, जो कि पूरा फुल डिजिटल वाला है। इसको एक बार चालू करके आपको दिखा देता हूँ। बाकी जो है यहाँ पे पूरा ही हेलोजन सेटअप मिल जाता है और जो है अपना स्टार्ट स्टॉप का यहाँ पे बटन मिलता है, जो कि थोड़ा ऐसे ऑड प्लेसमेंट भी बोल सकता हूँ। इसमें आपको तीन ड्राइविंग मोड्स वगैरह देखने को मिल जाते हैं। मीटर कंसोल आप देखो कैसा लग रहा है, काफ़ी कलरफुल इसका मीटर कंसोल है। जैसे जैसे अपन मोड्स चेंज करते हैं ना, वैसे वैसे जो है इसका मीटर कंसोल का जो कलर है वो भी चेंज होता जाता है। वैसे अगर मैं अपनी बात करूँ तो मेरे को तो मीटर कंसोल एक काफ़ी ज़्यादा सही लगता है। इस गाड़ी में वो क्रूज़ कंट्रोल नहीं मिलता, इसलिए राइट साइड में जो अपने कंसोल के कंट्रोल मिल जाते हैं, लेफ्ट साइड में जो अपना मीडिया कंट्रोल हो गया, इंफोटेनमेंट कंट्रोल मिल जाता है। ये सब चीज़ें। स्टीयरिंग व्हील अपना कुछ ऐसा है, काफ़ी कॉम्पैक्ट सा है, बीच में इसमें रेनो का लोगो लगा हुआ है और जो इसमें है ना आपको पूरी लेदर की जो स्टिचेस वगैरह देखने को मिल जाती है। यहाँ पे आपको पियानो ब्लैक फिनिश में कुछ ऐसा देखने को मिल जाती है।
एट इंच का आपको इसमें इंफोटेनमेंट मिल जाता है, जिसमें कि आपको वायरलेस एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कारप्ले वगैरह देखने को मिल जाता है। इसमें आपको जो है वायरलेस चार्जिंग हो गया, ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल हो गया, ये सब चीज़ें भी देखने को मिल जाती है। स्टार्ट स्टॉप का बड़ा अजीब सा बटन है, यहाँ पे अपना जो है वायरलेस चार्जिंग वगैरह पोर्ट देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे जो है अपना चार्जिंग पोर्ट वगैरह हो गया और यहाँ से आप अपना मोड वगैरह सेलेक्ट कर सकते हो। इसमें तीन ड्राइविंग मोड्स वगैरह आते हैं, जैसे जैसे आप चेंज करोगे तो उसमें वो भी सब चीज़ें चेंज हो जाती है। बाकी इसमें फाइव स्पीड का मैनुअल गियर बॉक्स मिल जाती है। और चाबी देखो इतनी ज़्यादा सही डिज़ाइन और काफ़ी ज़्यादा सही भी देखने में लगती है। यहाँ पे जो है आपको थोड़ा सा एक्स्ट्रा स्पेस मिल जाता है, जिसमें कि आप थोड़ा अपना ऐसे प्राइवेट सामान या डॉक्यूमेंट्स वगैरह रख सकते हो। ये चीज़ है, ये काफ़ी मेरे को तो बड़ी बहुत ज़्यादा सही लगता है। बाकी जो है इसका ग्लव बॉक्स आपको डिसेंट साइज़ का देखने को मिल जाता है, जो कि मैं आपको एक बार चेक करवा देता हूँ। ग्लव बॉक्स काफ़ी अच्छा, मतलब आप पेपर वगैरह इसमें रख सकते हो। लेफ्ट साइड से जो है गाड़ी का जो को पैसेंजर साइड है वो अपना कुछ ऐसा देखने को मिल जाता है। बाकी इस गाड़ी में जो है सीट्स वगैरह काफ़ी अच्छी क्वालिटी की हैं, रिक्लाइन एंगल काफ़ी अच्छा है। इसमें जो थाई सपोर्ट है मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा और जिसमें लेग रूम है, नी रूम है, वो बहुत ज़्यादा सही है। आर्मरेस्ट वगैरह आपको दिखा देता हूँ तो आर्मरेस्ट वगैरह काफ़ी अच्छी क्वालिटी का, जो इसमें रेड स्टिचेस वगैरह कर दी गई है ना, इसकी वजह से देखने में तो काफ़ी अच्छा लगता है, ऊपर से जो है ना अलग से हाईलाइट हो जाती है वो चीज़। इसका आप इसमें आपको जो है डे नाइट वाले ओ वगैरह देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे जो है अपना नॉर्मल से जो हेलोजन सेटअप के साथ चीज़ें आती है वो मिल जाता है। इस इस साइड पे आपको वैनिटी मिरर वगैरह कुछ भी नहीं मिलता है। और यहाँ पे जो है ये भी अपना नॉर्मल साइड देखने को मिल रहा है, बाकी वैनिटी मिरर वगैरह इसमें मिल जाता है। अपन चलते हैं पीछे की सीट्स की तरफ और फिर पीछे की बात कर लेते हैं कितना अपन को स्पेस मिल जाता है। यहाँ पे जो है डोर्स पे केवल आपको पावर विंडो कंट्रोल देखने को मिल जाते हैं, थोड़ा सा आपको पियानो ब्लैक फिनिश में अलग से जो थोड़ी सी आउटलाइन वाली चीज़ें बोलते हो वो मिल जाती है। और एक चीज़ है इसका देखो कितना बड़ा बड़ा सा वो लॉक अनलॉक का मिल जाता है, बड़ा ऐसे अजीब सा ही लगता है लेकिन काफ़ी ऐसे अच्छी क्वालिटी का है। डोर पॉकेट वगैरह इसके डिसेंट साइज़ के यहाँ पे जो है थोड़ा सा आपको सॉफ्ट टच वगैरह प्रोवाइड करने की कोशिश करी कंपनी ने। और जो अपन पहले अंदर बैठ जाते फिर और भी बात कर लेते हैं गाड़ी के बारे में। तो बाहर से अगर मैं आपको गाड़ी दिखाऊँ ना, पूरी ऑल ब्लैक कलर की गाड़ी है, इसमें आपको पूरी ऐसे अपनी फैब्रिक वाली सीट्स वगैरह मिल जाती है। रिक्लाइन एंगल इस गाड़ी का वैसे काफ़ी अच्छा मेरे को लगता है। बाकी इसमें आपको पीछे भी एडजस्टेबल हेडरेस्ट वगैरह मिल जाते हैं और जो सीट है ये यहाँ से फोल्ड वगैरह हो जाती है। अपन पहले बैठ जाते हैं फिर और चीज़ों की बात कर लेते हैं। आगे वाली सीट जो है अभी मेरे हिसाब से एडजस्टेड है, तो मैं बैठ करके बता देता हूँ। इसमें हेडरूम काफ़ी अच्छा है, लेग रूम भी काफ़ी अच्छा है और जो है डोर पॉकेट्स वगैरह डिसेंट साइज़ के हैं। ऑलमोस्ट आपको जो है ना क्रोम की जगह इसमें पियानो ब्लैक फिनिश मिल जाती है, जो कि काफ़ी ज़्यादा सही लगता है। ऐसे कस्टम मॉडिफाइड वाली जो चीज़ें होती ना वो सब देखने को मिल जाती है। यहाँ पे जो है फ़ोन होल्डर मिल जाता है, कप होल्डर्स वगैरह देखने को मिल जाते हैं, जो कि काफ़ी डिसेंट क्वालिटी के लगे। यहाँ पे और भी चीज़ें मैं आपको दिखा देता हूँ। तो इसमें जो है ना अंडर थाई सपोर्ट बहुत ज़्यादा सही है, बाकी कोई इशू नहीं है, मतलब पीछे की जगह बहुत अच्छी है, अंडर थाई सपोर्ट वगैरह अच्छा है। यहाँ पे आपको चार्जिंग सॉकेट वगैरह मिल जाता है बारह वोल्ट का, और इसमें रियर एसी वेंट भी देखने को मिल जाते हैं, जो कि आप यहाँ से कुछ भी नहीं कर सकते हो, आप आगे से ही कंट्रोल करना पड़ेगा ड्राइवर के पास से ही। अपन अभी रियर वगैरह ओपन करके दिखा रहे थे तो उसमें बूट स्पेस जो है आपको 405 लीटर का मिल जाता है। बूट स्पेस काफ़ी अच्छा है और इसमें जो है ना आपको बहुत सारा उठाना पड़ेगा सामान।
सामान मतलब ऐसे आपको रखना है तो उठा करके रखना पड़ेगा। इसमें जो है ना लोडिंग लिफ्ट बहुत ज़्यादा है, आप देखो कितना ज़्यादा है, ये सब चीज़ें हैं इसमें, एक चीज़ तो है मेरे को। लेकिन जो है बूट स्पेस काफ़ी डिसेंट साइज़ का, बहुत बड़ा सा आपको बूट स्पेस देखने को मिल जाता है। तो जो है सामान वगैरह काफ़ी सारा आ जाएगा, क्योंकि इसमें आगे वाली जो सीट है उसमें भी काफ़ी अच्छा स्पेस मिल जाता है। बूट स्पेस भी इसका काफ़ी अच्छा है, तो आप काफ़ी सारा सामान रख करके काफ़ी सारी जगह मतलब इसे ट्रैवलेबल करना तो वो सब भी कर सकते हो, उसमें कोई भी इशू नहीं है। बाकी जो आगे वाली सीट्स वगैरह फोल्ड हो जाती तो आपका जो बूट स्पेस है वो और भी बड़ा हो जाता है। तो अभी मैं अगर ओवरऑल बात करूँ इस गाड़ी के बारे में, तो अगर आपको एक ऐसी गाड़ी चाहिए जो कि मतलब नॉर्मली रोड्स पे ना दिखे, देखने में काफ़ी ज़्यादा सही लगे, तो ये गाड़ी बहुत अच्छा आपके लिए ऑप्शन हो सकता है। ऊपर से फोर स्टार रेटेड है, इसमें आपको जो है सेफ्टी सिस्टम काफ़ी सारे देखने को मिल जाते हैं। इसमें आपको क्रूज़ कंट्रोल वगैरह में भी नेक्स्ट अपडेट मिल जाता है। लुक वाइज गाड़ी काफ़ी अच्छी है, इंजन इस गाड़ी का ठीक है और इसमें आपको एक हज़ार सीसी का इंजन मिल जाता है, टर्बो के साथ भी मिल जाता है और नॉन टर्बो वाला नेचुरली एस्पिरेटेड वाला भी मिल जाता है। तो माइलेज वगैरह भी आप अपने हिसाब से देख सकते हो। बाकी जो माइलेज है वो सिटी में आपको करीब पंद्रह सोलह का निकाल करके दे देगी और अगर हाईवे में आप चलाते हो तो आपको अठारह से उन्नीस तक का बड़े आराम से निकाल करके दे देगी। तो मतलब माइलेज भी काफ़ी अच्छा मिल जाएगा, इसमें आपको लुक्स वगैरह भी काफ़ी अच्छे मिल जाते हैं। जो सबसे बड़ी चीज़ होती है, अगर आप एक गाड़ी लेने जा रहे हो तो उसमें सेफ्टी के साथ साथ जो स्पेस वाली बात होती है ना, इस गाड़ी में भाई पूरी पूरी स्पेस है। इसमें इतनी ज़्यादा स्पेस है, बड़े कंफर्टेबली चाहे कोई पीछे बैठ रहा हो चाहे वो आगे बैठ रहा हो, बहुत अच्छे चला लेंगे। अंडर थाई सपोर्ट काफ़ी अच्छा है, सीट का रिक्लाइन एंगल बहुत अच्छा है। तो ये सब चीज़ें मुझे काफ़ी पसंद आई। तो अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो यार लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। बाकी गाड़ी आप देख लो आपको कैसी लग रही है। इस गाड़ी को अगर आप लेना चाहते हो तो कॉन्टैक्ट डिटेल्स वगैरह एजेंसी मैंने सभी डिस्क्रिप्शन पे ऐड कर दी, तो आप वहाँ से चेक कर लेना। मिलते हैं अपन अगले वीडियो में। Thanks for watching.